Just for code. दोस्तों आज हम आप लोग के लिए एक अमेजिंग पार्ट लेके JavaScript crud ऑपरेशन का, यानी कि JavaScript में जो हम लोग CRUD ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे थे उसी का ये पार्ट है। तो हमने डेटा ऐड कर लिया था, यानी कि यहाँ पर हमने डेटा ऐड करने का काम किया था। एडिट पे क्लिक करने के बाद हमारा डेटा अपडेट होता है। जैसे मैंने यहाँ पर आलोक कुमार लिखा हुआ है, पर मैं लिखता हूँ सलमान, मैंने लिख दिया सलमान, ठीक है, इससे सॉरी सलमान लिखेंगे। और यहाँ पर अगर मैं अपडेट कर दूँ, फोटो चूज़ कर लूँ, मैंने ये वाला फोटो चूज़ किया इस तरीके से ब्लैक वाला, ओपन कर लूँगा और अपडेट पे क्लिक करूँगा। देखिए यहाँ पर सलमान अपडेट हो गया इस तरीके से, ठीक है, ये अपडेट हो गया। अब हमें क्या करना है, सर्च की फैसिलिटी बनाना है और डिलीट ऑल की फैसिलिटी बनाना है। तो जैसे यहाँ पर इनपुट होगा वैसे वैसे हमें सर्च करना है। तो सबसे पहले इसको सेलेक्ट करना होगा आपको। तो आइए जरा ये जो आपका index dot H T M L इसको ओपन करिए। देखिए ऐड न्यू यूजर जो लिखा हुआ है इसके ऊपर आपका होगा, इसके जस्ट नीचे यहाँ पर आएंगे कहीं पर, नहीं ये नहीं, इसको मिनिमाइज करिए, ऊपर की तरफ जाइए, थोड़ा ऊपर की तरफ जाइए। आपका देखिए Just For Code ये वाला जो डिव है इसको ओपन करिए, इसके अंदर आपका वो इनपुट फील्ड है सर्च वाला, आप सर्च कर लेंगे सर्च वाला। इसमें देखिए आईडी लगा हुआ एम्प्लॉय आईडी, इसको हटा देंगे, इसका कोई भी काम नहीं है। चलिए ठीक है, यहाँ पर सर्च का काम करना है। सबसे पहले तो हम उस project को ओपन कर लेंगे जो हमारा project, ये हमारा वाला project नहीं है, हमें अपने project को ओपन करना चाहिए। तो ओपन रिसेंट कर लेता हूँ मैं, ये वाला हमारा project है, ये उसको ओपन कर लीजिए ज़रा। Index dot H T M L में आ जाइए और देखिए जो सर्च वाला आपका, ये दो आपका एड यूजर, ये डिलीट वाला है और ये रहा आपका सर्च। इसमें क्लास लगा दीजिए, आईडी लगा दीजिए। तो मैंने यहाँ पर जाके क्लास लगा देना है इस तरीके से, S E A R C H search मैंने डिफाइन किया, यानी कि इसमें क्लास दिया डिफाइन कर दिया सर्च। इसको सबसे पहले आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ऊपर की तरफ जाइए जरा टॉप में और यहाँ पर किसी को भी कॉपी पेस्ट करिए इस तरीके से और यहाँ पर डिफाइन कर देंगे हम सर्च। तो ये सर्च सेलेक्ट हो जाए और यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए सर्च एलिमेंट। इसी पे ऑन इनपुट होते हमें काम करना है, तो कंट्रोल सी कर लीजिए सर्च एलिमेंट को। इसको इसके बाद नीचे सबसे नीचे आइए जरा, सबसे नीचे बॉटम में आ जाएंगे, बॉटम में आपको काम करना है, इसको भी मिनिमाइज कर दीजिए, ठीक है। इसके जस्ट नीचे आएंगे, यहाँ पर ले कमेंट पास करिए जरा, सर्चिंग डेटा, सर्चिंग डेटा यहाँ पर डिफाइन कर दिए थे, सर्चिंग डेटा। आइए जरा, तो सबसे पहले आपको उसी में ऑन इनपुट लगाना है। तो ये इसको ओपन करिए, यहाँ पर ऑन इनपुट इस इवेंट को यानी कि इस इवेंट को डिफाइन करेंगे और यहाँ पर कॉल बैक देंगे। इनपुट होते हमें क्या करना है, एक फंक्शन कॉल करना है। तो यहाँ पर सर्च के नाम से एक फंक्शन यहाँ पर कॉल कर लीजिए, S E A R C S search, इसके नाम से मैंने एक फंक्शन कॉल कर लिया, ठीक है। सर्च के नाम से मैंने फंक्शन कॉल किया, सॉरी कंट्रोल जेड, यहाँ पर मैंने फंक्शन कॉल किया, अभी इसको डिफाइन नहीं किया है। इसके जस्ट नीचे यहाँ पर एक कांस्टेंट बनाएंगे सर्च के नाम से, यानी कि सर्च के नाम से कांस्टेंट बनाएंगे इस तरीके से, और यहाँ पर हम इसका डिक्लेरेशन मैंने कर दिया इस तरीके से, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर अलर्ट करें, मैंने अलर्ट यहाँ पर डिफाइन किया इस तरीके से, देखिए जरा, और यहाँ पर आके मैं देखिए मैं रिलोड करता हूँ इस तरीके से और यहाँ पर डिफाइन करता हूँ, मैं कुछ भी लिखूंगा तो अलर्ट हो जाएगा। अब ये अलर्ट कहाँ से हुआ, यहाँ से, यानी कि ये वाला आपका कॉल हुआ। तो इसमें इनपुट करते ही हमें डेटा भी चाहिए, तो इस पर इनपुट होते ही ये फंक्शन कॉल होता है, तो यहाँ पर हमें डेटा चाहिए। तो ये जो सर्च एलिमेंट है इसी का वैल्यू आप निकाल सकते हो इनपुट होते ही। तो क्या डिफाइन करेंगे हम, लेट एक वेरिएबल बनाइए जरा, डेट वैल्यू के नाम से, मैंने वैल्यू के नाम से वेरिएबल बनाया और यहाँ पर डिफाइन करेंगे सर्च एलिमेंट डॉट वैल्यू। तो जो सर्च एलिमेंट है इसी की वैल्यू आप निकालिए, डॉट वैल्यू डिफाइन कर देख सकते हैं। और यहाँ पर अलर्ट में डिफाइन करिए जरा वैल्यू को, यहाँ पर मैं डिफाइन कर दिया वैल्यू। तो इससे क्या होगा, जो आप इनपुट करेंगे वो आपको यहाँ पर मिलता रहेगा। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं। मैंने रिलोड किया, जैसे मैंने यहाँ पर ए लिखा, देखिए ए मिल गया है ना, इस तरीके से। अगर मैं यहाँ पर बी लिखता हूँ तो यहाँ पर ए भी मिल जाएगा। इसी तरीके से मैं यहाँ पर सी लिखता हूँ तो यहाँ पर मिल जाएगा सी। और एक और चीज़ देख लीजिए जरा, अगर मैं कैपिटल ए लिखता हूँ, यहाँ से मैंने बैक कर दिया सब कुछ, कैपिटल ए लिखूंगा तो यहाँ पर कैपिटल ए लिखेगा। अगर हम यहाँ पर कैपिटल बी लिखूंगा तो मुझे कैपिटल बी मिलेगा। तो मैं चाह रहा हूँ कि मैं चाहे कैपिटल में लिखूँ या स्मॉल में लिखूँ, डेटा हमें हमेशा स्मॉल में ही मिलना चाहिए। तो इसके आगे यहाँ पर डॉट टू लोअर केस लगा दें, टू लोअर केस, इस फंक्शन को अप्लाई कर देंगे, टू लोअर केस, ठीक है। ये एक प्री डिफाइंड फंक्शन होता है। तो टू लोअर केस में आपका एल जो है वो कैपिटल होगा, ठीक है, इसे डिफाइन करना है। अच्छा लोअर केस, चलिए ठीक है, शायद सी स्मॉल देख लेते हैं, अगर एरर आएगा तो हम सी को भी कैपिटल कर देंगे। मैंने यहाँ पर ए लिखा, देखिए कोई एरर आ गया, इंस्पेक्ट करके अगर हम देखेंगे तो कंसोल में एरर आएगा, to lower case is not a function, है ना। तो ये जो सी होगा ये भी मेरे ख्याल से कैपिटल होना चाहिए, तो टू लोअर केस का जो सी है वो भी कैपिटल कर देंगे, कैपिटल सी कर देंगे यहाँ पर, ठीक है। अब रिलोड करके टेस्टिंग करिए। यहाँ पर मैंने कैपिटल ए लिखा, ये देखिए स्मॉल ए आएगा, देखिए यहाँ पर मैंने कैपिटल ए लिखा था, ध्यान से देखिए यहाँ पर। और अगर मैं कैपिटल बी यहाँ पर लिखता हूँ तो स्मॉल बी आएगा, ये देखिए ना यहाँ पर स्मॉल यानी कि स्मॉल लेटर में आ रहा है और कैपिटल लिख रहे हैं, ठीक है। अब हमें ये जो डेटा आया इसमें मैच करना है, यानी कि इसमें कहीं पर भी, तो ये मल्टीपल रोज है यहाँ पर, यानी कि मल्टीपल रोज है, तो इसमें मैच करना है हमें। तो मैच करने के लिए आपको सबसे पहले तो कुछ और डेटा इंसर्ट कर लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा इस तरीके से आलोक, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ अभी एट जी मेल डॉट कॉम, अभी एट जी मेल डॉट कॉम, ये मैंने डिफाइन कर दिया। मोबाइल नंबर मैंने डाल दिया इस तरीके से। आप चाहें तो इस पर जो है कॉल करके या मैसेज करके पूछ सकते हैं, मैसेज करना, कॉल नहीं करना आपको, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेंगे इस तरीके से। कुछ भी इशू आने पर आपको मैसेज करना है, ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती मैसेज कर रहे जा रहे हैं आप लोग, तो इशू प्रॉब्लम आने पर ही आपको मैसेज करना। ओपन कर लेंगे, सबमिट पे क्लिक करूंगा, डेटा यहाँ पर सबमिट हो गया, ठीक है। कहने का मतलब यहाँ पर मल्टीपल रो है, तो हमें ये रो चाहिए होगा। किसी भी रो में हम अगर चाहें तो नेम से मैच कर लें या ईमेल से मैच कर लें या मोबाइल से मैच कर लें, तीनों के लिए फिल्टर अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये रो है मल्टीपल, इसके लिए हमें क्या करना होगा, इस रो को भी रीड करना होगा। तो यहीं पर ये लोअर केस हो गया। उसके बाद लेट एक वेरिएबल बनाइए जरा टी आर के नाम से, क्योंकि वो टेबल रो है। और यहाँ पर जो आपका आर ई जी लिस्ट नाम से एक वेरिएबल है आपका ऊपर उसकी तरफ, इसके अंदर से dot query selector all define करिए, याद होना चाहिए ये चीज़ आपको। और यहाँ पर टी आर को हम डायरेक्ट सेलेक्ट कर लेंगे। अगर हम कंसोल और डॉट लॉग में पास करें इस तरीके से कंसोल का यूज करें और इसमें टी आर को पास कर दें, यानी कि जो टी आर है हमारा उसको यहाँ पर पास कर दें, टर्मिनेट करें, तो क्या होगा। मैंने रिलोड किया इस तरीके से और इंस्पेक्ट करके अगर हम जाएँ भी, देखिए मैं इंस्पेक्ट करके कंसोल में जाता हूँ, जैसे हम यहाँ पर इनपुट करेंगे, मैंने ये देखिए नोड लिस्ट आया, सारा टी आर आ गया। अब इसी टी आर के अंदर से आपको टी डी को रीड करना है, तो हमें लूप चलाना पड़ेगा क्योंकि मल्टीपल टी आर है, यानी कि मल्टीपल टी आर है, इसके लिए हमें लूप चलाना पड़ेगा। तो यहाँ पर आइए एक वेरिएबल डिक्लेयर करिए लेट आई के नाम से, ठीक है। फॉर लूप चलाएंगे, फॉर डिक्लेयर कर इस तरीके से, और I equal to zero, I is less than कहाँ तक जाएगा, टी आर के लेंथ तक, तो टी आर डॉट लेंथ इस तरीके के लिए करिए। Then हमारा आई में इंक्रीमेंट ऑपरेटर प्लस प्लस, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको नेम को यानी कि जो नेम है उसको रीड करना है। तो यहाँ पर नेम को रीड करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, लेट एक वेरिएबल बनाइए जरा नेम के नाम से, और यहाँ पर डिफाइन करेंगे जो टी आर है, टी आर लिखे इस तरीके से, और आई इंडेक्सिंग नंबर चेंज करते रहिए, डॉट क्वेरी सिलेक्टर को इसे डिफाइन करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे टी डी, यानी कि इसके अंदर से अगर हम टी डी डिफाइन करें तो टी डी अगर आपने डिफाइन किया तो कौन सा टी डी सिलेक्ट होगा। देखिए टी डी अगर हमने डिफाइन किया तो ये वाला टी डी सिलेक्ट हो जाएगा या ये वाला सिलेक्ट हो जाएगा। तो हमें पर्टिकुलर टी डी को सिलेक्ट करना है, तो ये जीरो वाला टी डी है, ये आपका वन टी डी माना जाएगा और ये आपका हो जाएगा टू टी डी। तो अगर हम यहाँ पर दे दें टू, यानी कि यहाँ पर इंडेक्सिंग नंबर टू दे दें इस तरीके से, तो वही टी डी निकल के जाएगा। इसका इनर HTML निकाल लीजिए जरा। तो मैंने डिफाइन किया इस तरीके से इनर HTML इसका, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मैं कंसोल या अलर्ट में पास कर देता हूँ इस तरीके से नेम को, यानी कि नेम को मैंने इस तरीके से अलर्ट में पास कर दिया। अभी देखिए क्या होगा, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, जैसे ही आप इनपुट करेंगे, जैसे मैंने इसमें इनपुट किया इस तरीके से, तो देखिए अलर्ट में आना चाहिए डेटा, लेकिन नहीं आया, ठीक है। तो लूप चल रहा है, तो अलर्ट में जो है नेम हमारा आना चाहिए। यहाँ पर इनपुट करने, इंस्पेक्ट करके देखते कोई एरर है क्या कंसोल में। यहाँ पर एरर आ रहा है कुछ अनडिफाइंड इनर HTML. अच्छा, इनर HTML अनडिफाइंड बताया जा रहा है। तो यहाँ पर आप एक काम करिए, क्वेरी सिलेक्टर ऑल का यूज कर लीजिए जरा, क्वेरी सिलेक्टर ऑल इसका यूज करिए जरा। इस तरीके से मैंने क्वेरी सिलेक्टर ऑल। अच्छा एक काम करिए, पूरे टी डी को सबसे पहले सेलेक्ट करिए, अभी इनर HTML मत लगाइए। यहाँ पर क्वेरी सिलेक्टर ऑल का यूज करिए और सभी टी डी को रीड करके यहाँ पर जरा, यानी कि एक टी ऑल टी डी इसके नाम से वेरिएबल बनाएंगे, ऑल टी डी इसके नाम से, और यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए जरा ऑल टी डी को, कंसोल में करेंगे लेकिन इस चीज़ को ऑल टी डी कंसोल कर दीजिए, कंसोल डॉट लॉग कर इस तरीके से, और यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए कंसोल में ऑल टी डी को। तो अभी क्या होगा, जैसे हम इनपुट करेंगे तो हमें टी डी मिलना चाहिए। देखिए कंसोल खुला हुआ है, जैसे मैं इनपुट करूंगा तो मुझे टी डी यहाँ पर ये देखिए ना सारा टी डी आ गया। अब अगर जीरो को रीड करेंगे तो सीरियल नंबर मिलेगा, वन को रीड करेंगे तो प्रोफाइल मिलेगा, और टू को रीड करेंगे तो ये सलमान मिलेगा। तो हमें टू चाहिए, तो यहाँ पर आइए जरा इस तरीके डिफाइन करेंगे लेट नेम, इसके नाम से वेरिएबल बनाइए जरा इस तरीके से, और यहाँ पर ऑल टी डी के अंदर से टू इंडेक्स को डिफाइन करके डॉट इनर HTML इसका निकाल लीजिए, ठीक है। और अगर हम अलर्ट में पास करें इस तरीके से नेम को, तो देखिए नेम आना चाहिए, यहाँ पर डिफाइन करेंगे इस तरीके से। रिलोड करके टेस्टिंग कर लेते हैं इस चीज़ की। मैंने रिलोड किया और यहाँ पर मैंने डिफाइन किया इस तरीके से ए, तो इंस्पेक्ट करके देखते हैं यहाँ पर अनडिफाइंड क्यों आ जाता है बार बार कंसोल। अच्छा, डायरेक्ट इनर HTML रीड नहीं कर पा रहे क्योंकि लूप के अंदर है। तो अच्छा यहाँ पर हमने देखिए ऑल ऑल बी टी एन लिख दिया, इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, यहाँ पर आपका ऑल टी डी होगा। अब चेक करते हैं जरा, मैंने रिलोड किया इस तरीके से, यहाँ पर मैंने इनपुट किया, ये देखिए अलर्ट आ गया सद्दाम, यानी कि सद्दाम आया। ओके करेंगे तो फिर से सलमान आएगा, फिर ओके करेंगे तो विशाल आएगा, फिर ओके करेंगे तो आलोक आएगा, यानी कि चारों डेटा आएगा। जितना डेटा होगा सभी के लिए यहाँ पर लूप चल रहा है। मैंने यहाँ पर इनपुट किया तो सद्दाम आया, फिर ओके करेंगे तो सलमान आएगा, फिर ओके करेंगे तो विशाल आएगा, ओके करेंगे तो आलोक आएगा। ये देखिए ना इस तरीके से, बस आपको इसी को मैच करना है। तो देखिए यहाँ पर भी ये जो डेटा लिखा हुआ है, जैसे अभी हमने यहाँ पर इनपुट किया तो क्या था सद्दाम, तो सद्दाम का एस कैपिटल है, तो इसको भी हम स्मॉल में कन्वर्ट करके मैच करेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए। यहाँ पर आइए जरा, एक कंडीशन पास करिए इफ, यानी कि इफ, और जो हमारा देखिए किसमें डेटा आ रहा है, नेम में, नेम डिफाइन करिए इस तरीके से, name dot to lower case, इसको कन्वर्ट कर लेंगे लोअर केस के अंदर। इसके मैंने लोअर केस में कन्वर्ट किया और इसके लिए डॉट इंडेक्स ऑफ को अप्लाई करना है, इंडेक्स ऑफ इस फंक्शन को अप्लाई करना है इस तरीके से, और यहाँ पर आपको वैल्यू दे देना है, यानी कि जो वैल्यू आपका आ रहा है, जो इनपुट हो रहा है वो दे देना है। इसको चेक कर लेना, is not equal to minus one. अगर ये माइनस वन के बराबर नहीं, कहने का मतलब ये है जब ये मैच करेगा तो आपको पॉजिटिव नंबर देगा, लेकिन अगर ये मैच नहीं किया तो आपको नेगेटिव नंबर देगा। इसलिए हमने चेक किया माइनस वन, अगर माइनस वन के बराबर नहीं है तो जो टी आर है, यानी कि जो टी आर है ये वाला, यानी कि ये जो टी आर है इसका आई यूज़ करेंगे, तो टी आर और इस तरीके से I declare करिए, dot style dot sorry style लगाएंगे इसके अंदर, dot sorry style dot display, display इसका कर देंगे हम एम्प्टी, ठीक है। लेकिन अगर माइनस यानी कि पॉजिटिव नंबर रिटर्न कर रहा है कोई, माने कि माइनस वन रिटर्न कर रहा है, तो एल्स में डिफाइन करेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर हमको इसी को कॉपी करना है कंट्रोल सी करके, और यहाँ पर हमको हाइड कर देना है, यानी कि जहाँ जहाँ मैच नहीं करेगा वहाँ वहाँ हमें हाइड करते हुए चलना है, बस इतना ही करना है आपको। और जहाँ मैच कर रहा है वहाँ पर हमें एम्प्टी कर देना है। आइए जरा टेस्टिंग कर लेते हैं। मैंने रिलोड किया, ओके करिए इसको, फिर से ओके कर दिए, फिर रिलोड करिए जरा, ठीक है। यहाँ पर जैसे हमने सद्दाम लिखा, इसे मैंने लिखा सद्दाम, ये देखिए ना, तो जहाँ जहाँ सद्दाम मैच करेगा वहाँ का डेटा आ जाएगा। ये देखिए ना, सद्दाम मैच करेगा डेटा आएगा। हम बैक करेंगे, ये देखिए ना, विशाल अगर हम लिखे तो विशाल का डेटा मैच करेगा तो विशाल आएगा। अब मैं चाह रहा हूँ, ये देखिए विशाल लिखेंगे तो विशाल आएगा। ठीक है, मैं चाह रहा हूँ ईमेल भी मैच करना चाह रहा हूँ, यानी कि ईमेल अगर मैं टाइप करूँ, जैसे मैं सुमन लिखता हूँ तो Suman at the rate Gmail dot com ये लिखता हूँ, तो मेल से भी मैच करना चाहिए। तो ये भी और ज़्यादा आसान है, कुछ नहीं करना आपको। यहाँ पर आइए जरा, यहाँ पर, ठीक है, इसको आपको कॉपी पेस्ट कर लेना है। इस तरह से मैंने कंट्रोल सी कॉपी पेस्ट किया और यहाँ पर मैं बस इंडेक्सिंग नंबर चेंज कर देता हूँ, मैं थ्री कर देता हूँ और यहाँ पर मैं ईमेल कर देता हूँ, ठीक है, ईमेल। और इसके बाद आपको एल्स if define करना है। ये आपका इफ हो गया, इसको कॉपी करिए जरा कंट्रोल सी करके, यहाँ पर जस्ट इसके नीचे कंट्रोल भी करेंगे और यहाँ पर एल्स if define करेंगे इसके लिए, एल्स if. और देखिए नेम के लिए आपने चेक किया, यहाँ पर ईमेल कर दिया। अब ये ईमेल भी मैच करेगा, यानी कि ईमेल में भी अब मैच करेगा। रिलोड करके टेस्टिंग करिए इस चीज़ की। यहाँ पर जैसे मैं ईमेल डालता हूँ Suman at Gmail dot com, ये देखिए मैंने Suman at the rate Gmail dot com ये डाला तो सुमन का जीमेल मैच कर, कर लिया गया, ठीक है। बैक करेंगे तो यहाँ पर सुमन मैच करेगा, वहाँ का डेटा आएगा। देखिए मैं अगर यहाँ पर विशाल लिखूँ, सिर्फ विशाल लिखूँ इस तरीके से, मैंने विशाल लिखा तो विशाल का डेटा आया, और Vishal at the rate Gmail dot com भी कर दूँ तो यहाँ पर ये भी डेटा आ जाएगा। मैं चाह रहा हूँ मोबाइल नंबर भी अगर मैच करने पे, ये देखिए ना मोबाइल नंबर मैच करने पे काम कर रहा हूँ, तो मोबाइल नंबर का इंडेक्स नंबर क्या हो जाएगा, फोर आ जाएगा। आइए जरा यहाँ पर मोबाइल को भी निकाल लीजिए, इसको कॉपी पेस्ट करेंगे इस तरीके से, यहाँ पर कर देंगे हम मोबाइल, इंडेक्सिंग नंबर कर देंगे हम फोर इस तरीके से। और यहाँ पर बस आपको एल्स if को डिफाइन करना है, इसी लाइन को कॉपी करिए कंट्रोल सी करके, और सभी का एक ही सिंगल एल्स होगा, एल्स if define कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। और यहाँ पर बस आपको मोबाइल कर देना है। देखिए जरा मोबाइल, तो मैंने नेम के, ये देखिए मोबाइल की स्पेलिंग यहाँ पर मिस्टेक होगी तो मोबाइल बी छूट गया, सॉरी बी यहाँ पर कंट्रोल जेड बी डिफाइन करेंगे, इसको मैंने कॉपी किया कंट्रोल सी करके और यहाँ पर मैं डिफाइन कर देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पर आप जैसे जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये वाला है वन टू थ्री फोर ये वाला नंबर, तो वन टू थ्री फोर ये नंबर डालूंगा तो ये देखिए ये वाला नंबर आ गया। अगर अजाड़ा आएगा तो ये देखिए चला गया, यानी कि कहीं पर भी नहीं मैच किया। बैक करेंगे तो यहाँ पर मैच करेगा, वो डेटा आ जाएगा। अगर हम यहाँ पर अपना ये वाला नंबर डालें तो जहाँ जहाँ ये नंबर मैच करेगा वहाँ वहाँ डेटा आ जाएगा। ये देखिए ना, जहाँ जहाँ मैच किया वहाँ का डेटा आया। अगर आप नेम डालेंगे तो नेम मैच करके डेटा निकाला जाएगा इस तरीके से। अगर आप यहाँ पर ईमेल डालते हैं तो ईमेल का मैच करके डेटा निकाला जाएगा। जैसे मैंने लिखा just at the rate Gmail, तो जस्ट है ही नहीं कहीं, है ना। अगर हम लिखें अभी at the rate Gmail dot com तो देखिए अभी आ गया यहाँ पर, और एट the rate भी अगर आप लगाते हैं इस तरीके से और जी मेल डॉट कॉम लिखते हैं तो आपका अभी at the rate Gmail dot com यहाँ पर दिखता रहेगा। ये देखिए ना, कुछ एक्स्ट्रा लिखेंगे तो वो नहीं दिखेगा, चला जाएगा। तो इस पर तो हमने काम कर लिया, यानी कि हमने तो सर्चिंग का काम कर लिया। अब डिलीट ऑल का काम करना है, तो इस पर क्लिक करते हुए सारा डेटा डिलीट होना चाहिए। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए। सबसे पहले तो इंडेक्स में आइए और यहाँ पर जो डिलीट वाला बटन, ये रहा आपका डिलीट वाला बटन, और यहाँ पर डिफाइन करिए जरा delete hyphen all hyphen B T N, इस तरह डिफाइन कर देंगे। इसको कॉपी कर लेना, कंट्रोल सी करके मैंने कॉपी किया, इंडेक्स डॉट जे एस में आ जाइए, सबसे ऊपर टॉप में ही इसको भी सिलेक्ट कर लीजिए। तो इसी को मैंने कॉपी पेस्ट किया इस तरीके से, यानी कि ये वाला जो लाइन इसको मैंने कॉपी पेस्ट करके कंट्रोल भी किया और यहाँ पर मैं डिफाइन कर देता हूँ delete del hyphen all B T N, del hyphen underscore, या आप इस तरह डिफाइन करेंगे ऑल बी टी एन, तो del hyphen del all B T N इसमें डिफाइन किया, कंट्रोल सी कर लेंगे। यहीं पर आप इसका कोड कर दीजिए, कहीं पर भी आप कोड कर सकते हैं इसके लिए, लेकिन ये जो आपका कंफर्म वाला फंक्शन होगा इसके ऊपर ही कहीं ना कहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर एक कमेंट पास करिए, कंफर्म के ऊपर करेंगे, एक सॉरी कंट्रोल जेड, मैंने एक कमेंट पास किया था delete delete all data, delete all data, इस तरह से मैंने कमेंट पास किया। और जो आपका डेल ऑल बी टी एन इस पर ऑन क्लिक डिफाइन किया इस तरीके से, इस पर क्लिक होते ही सबसे पहले अलर्ट करके देखिए कि अलर्ट हो रहा है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से कॉल बैक दिया और यहाँ पर क्लिक होते ही अलर्ट करके देख लेंगे, तो मैंने डिफाइन कर दिया इस तरीके से अलर्ट। चेक कर लेंगे कि अलर्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, रिलोड करके टेस्टिंग करिए, इस पर क्लिक करेंगे अलर्ट हो गया, इसका मतलब हमारा सारा काम हो रहा है, ठीक है। अब बस आपको कुछ नहीं करना है, आप सब सबसे पहले कंफर्म वाले फंक्शन को कॉल कर लीजिए। तो एक लेट वेरिएबल बनाइए जरा, is confirm, is confirm इसके नाम से वेरिएबल बनाइए और जो कंफर्म वाला फंक्शन इसको कॉल कर लीजिए इस तरीके से, ठीक है। इसको हम कॉल करेंगे तो कहने का मतलब क्या है, अभी क्या होगा, अगर हम रिलोड करेंगे इस पर क्लिक करें तो हमसे कंफर्मेशन पूछा जाएगा। देखें यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये कंफर्मेशन वाला आया, अगर ओके करेंगे तभी डिलीट होना चाहिए, कैंसिल कर देंगे तो डिलीट नहीं होना चाहिए। तो बस यहाँ पर आइए जरा, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है इसके लिए। If condition पास करिए, if is confirm, अगर इस कंफर्म की वैल्यू ट्रू है तो यहाँ पर हम काम करेंगे, यानी कि लोकल स्टोरेज के अंदर से dot remove item, remove item नाम का एक प्री डिफाइंड फंक्शन होता है, उसको कॉल करेंगे और यहाँ से all R E G data पूरा रिमूव कर देंगे, इसको रिमूव कर देना है, यानी कि जो हमारा की है ये वाला एरे है इसी को आपको रिमूव कर देना है। तो इसी नाम से की है, यहाँ पर देखिए जरा ध्यान से, और इसी को हमने यहाँ पर डिफाइन कर दिया रिमूव के अंदर, कंट्रोल भी कर देंगे। तो कब रिमूव होगा, जब आप यानी कि डिलीट ऑल, यहाँ पर लिखा हुआ डिलीट ऑल, इस पर क्लिक करेंगे, हमने कैंसिल किया तो कुछ नहीं होगा, लेकिन अच्छा हाँ एक और चीज़ लाइव डिलीट हो जाना चाहिए। तो अभी हम अगर देखिए मैंने रिलोड किया इस तरीके से, देखिए सारा डिलीट हो गया है ना यहाँ पर, तो लेकिन मैंने कैंसिल किया था तो फिर क्यों डिलीट हो गया, तो यहाँ पर इस कंफर्म के वैल्यू, अच्छा अवेट कीवर्ड यहाँ पर नहीं लगा तो अवेट कीवर्ड जरूर लगा देंगे, नहीं तो ये ऐसे डिलीट कर देगा, यानी कि थोड़ी देर का यहाँ पर वेट किया जाएगा, यहाँ पर असिंक कीवर्ड जरूर लगा देंगे, ठीक है। ये देखिए तो अभी देखिए हमें फिर से डेटा इंसर्ट करना होगा, तो यहाँ पर जाइए जरा, मैंने कुछ डमी डेटा डाला, इस तरीके से ईमेल डाला A at the rate Gmail dot com इसे डाला, और मोबाइल नंबर मैंने इस तरीके से डाला, ऐसे डाल देता हूँ, और यहाँ से मैंने ये डाल दिया। उसके बाद देखिए पासवर्ड मैंने इस तरीके से डाला और यहाँ पर मैंने चूज फाइल चूज़ किया और ये वाला फोटो चूज़ करके ओपन पे क्लिक करके मैंने सबमिट कर दिया। एक डेटा आ गया, एक और डेटा ऐड कर लीजिए, इससे मैंने यहाँ पर डमी डेटा डाला, ईमेल डाल देता हूँ इस तरीके से at the rate Gmail dot com, ये भी मैंने डाला इस तरीके से। डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लूँगा, तब ये सही नहीं है, ये मैंने चूज़ किया इस तरीके से और ये मैंने डाला इस तरीके से, ओपन पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक करूँगा। ये देखिए दो डेटा आ गया। अभी अगर हम डिलीट पे क्लिक करें कंफर्मेशन का मैसेज आएगा, अगर हम कैंसिल कर देंगे तो डिलीट नहीं होगा। देखिए रिलोड करेंगे तो कुछ भी डिलीट नहीं हुआ, लेकिन अगर हम डिलीट करके ओके पे क्लिक कर दें तो सारा डेटा डिलीट हो जाएगा। अब ये लाइव डिलीट होना चाहिए, तो अभी लाइव नहीं डिलीट हुआ, लेकिन रिलोड करेंगे तो डिलीट हो गया होगा। ये देखिए डिलीट हो गया। लाइव डिलीट होना चाहिए, तो लाइव डिलीट करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है।
Get all get get registration data, इसको बस यहाँ पर कॉल कर दीजिए, यानी कि हमारे पास एक फंक्शन है गेट रजिस्ट्रेशन डेटा के नाम से, इसको कॉल कर देना है तो लाइव डिलीट हो जाएगा। अब लाइव डिलीट करने के लिए आपको फिर से इंसर्ट करना होगा यहाँ पर, तो इंसर्ट कर लीजिए कुछ और डेटा। मैंने यहाँ पर लिखा इस तरीके से, मैंने डिफाइन किया जी मेल डॉट कॉम और यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल देता हूँ इस तरीके से। मैंने मोबाइल नंबर डाला, सॉरी यहाँ पर क्लिक करता हूँ, <clears throat> मैंने इस तरीके से डाला और यहाँ पर मैं डेटा डाला at the rate Gmail dot com, mobile number डाल देंगे इस तरीके से। यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेंगे, ये मैंने यहाँ से क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ चूज़ किया, password one two three four five six इस तरह डाला और यहाँ पर मैंने फोटो डाला, ये वाला फोटो चूज़ करके ओपन करके सबमिट पे क्लिक करूँगा, देखे देखे डाटा आ गया। डिलीट पे क्लिक करके अगर हम ओके कर दे तो लाइव डिलीट हो जाएगा, पूरा डेटा लाइव डिलीट हो जाएगा। लेकिन लाइव डिलीट नहीं हुआ, फिर से यहाँ पर इंस्पेक्ट करके देखेंगे कंसोल में कोई एरर भी नहीं है, लेकिन लाइव डिलीट क्यों हुआ, रिलोड करने पे डिलीट हो रहा है ये चीज़, ये देखिए ना। अच्छा हाँ दोस्तों, यहाँ से ये तो आपका ठीक है, कोई इशू नहीं, लेकिन हमारा जो एरे है वो भी एम्प्टी होना चाहिए, तो एरे को भी आपको एम्प्टी कर देना है, यानी कि जो आपका एरे है उसको एम्प्टी कर देना है। तो ऑल आर ए जी डेटा जो एरे है इसके इक्वल टू में एम्प्टी एरे डिफाइन कर देंगे, बस इस पर क्लिक करते ही सारा एम्प्टी हो जाएगा, इसकी वजह से ये लाइव डिलीट हो जाएगा। आइए जरा टेस्टिंग करते हैं इस चीज़ की, यानी कि एरे एम्प्टी नहीं हो रहा था, सिर्फ हमने लोकल के अंदर से डिलीट किया था, इसकी वजह से प्रॉब्लम हुआ वो चीज़। तो यहाँ पर मैंने ये लिखा और फिर से मोबाइल नंबर डालेंगे, तो इससे हमें टेस्टिंग करना पड़ता है बार बार, ठीक है। ये मैंने डिफाइन किया, पासवर्ड डालेंगे और यहाँ से मैंने फोटो चूज़ किया, सबमिट पे क्लिक करूँगा, ये देखिए मैंने सबमिट पे क्लिक किया, ओके हो गया। एक और डेटा ऐड कर लीजिए, फिर आपको पता चलेगा कि मल्टीपल डिलीट हो रहे कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने डाला डाला और यहाँ पर मैंने at the rate Gmail dot com six डालता हूँ। उसके बाद मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया इस तरीके से। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लूँगा, मैंने डेट ऑफ बर्थ पे क्लिक करके इसे चूज़ कर लिया कुछ भी, पासवर्ड डाल देंगे, चूज़ फाइल चूज़ करेंगे और यहाँ से फोटो मैंने ये वाला चूज़ करके सबमिट पे क्लिक कर दिया। ये देखिए अगर हम डिलीट पे क्लिक करके ओके कर दो तो सारा डेटा एक बार में डिलीट हो जाएगा। देखिए डिलीट हो गया है ना। तो I hope आप लोग को ये सारी चीज़ें क्लियर होगी। कुछ इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक रहता है, आप लोग कमेंट करना मत भूलिए दोस्तों, कमेंट करेंगे तभी मैं आगे काम कर पाऊंगा। I hope clear होगा, कुछ इशू है जरूर पूछिए, आपकी हेल्प कर दी जाएगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक होता है, वहां से जाके आप WhatsApp Group को ज्वाइन करिए, हमारे ईमेल पे मैसेज करिए, आपकी हेल्प मैं कर दूंगा। Thanks for enjoying the education of just for code. See you soon.